साहब यहाँ बैठे हुए हैं और आपके मंत्री और मुख्यमंत्री हमारे यहाँ बैठे हुए हैं तो आवाज में दम होनी चाहिए। बोले, भारत माता की, भारत माता की। आज के इस कार्यक्रम में जो कि बाल अधिकार संरक्षण आयोग के माध्यम से विशेषतः पोक्सो को लेकर आज की ये कार्यशाला या गोष्ठी आज आयोजित हुई है। इस महत्वपूर्ण कार्यक्रम में अपना अमूल्य समय हम सबको दे रहे हैं। ऐसे हम सबके परम आदरणीय, परम प्रिय और बहुत ही लोकप्रिय और उत्तराखंड जैसे युवा प्रदेश के युवा मुख्यमंत्री आदरणीय हमारे दाजू पुष्कर सिंह धामी जी हमारे साथ मंच पर उपस्थित हैं। हमारे सम्मानित बाल अधिकार संरक्षण आयोग की हमारी अध्यक्षा श्रीमती गीता खन्ना जी, हमारे सम्मानित सदस्य श्री विनोद कपरवाण जी, माननीय सदस्य श्री दीपक गुलाटी जी, हमारे पुलिस के महानिदेशक श्री अशोक कुमार जी, हमारे पूर्व न्यायाधीश श्री वी के मदेश्वरी जी और पूर्व न्यायाधीश श्री राजेश टंडन जी और यहाँ पर उपस्थित हमारे सभी विभागों से अथवा पोक्सो से संदर्भित जिन जिन का हमको सहयोग प्राप्त होता है, चाहे वह शिक्षा विभाग हो, चाहे पुलिस का विभाग हो या हमारे पीआरडीए हो, सब जो यहाँ आज आमंत्रित हुए हैं आप सभी आगंतुकों को और साथ साथ में यहाँ पर उपस्थित हमारे सभी इलेक्ट्रॉनिक और प्रिंट मीडिया के पत्रकार बंधुओं का आज के इस गोष्ठी में गोष्ठी में मैं आप सभी का हृदय की गहराइयों से स्वागत करती हूँ और आप सभी का अभिनंदन करती हूँ। जैसा कि हम सब लोग जानते हैं कि बड़े ही गंभीर विषय को लेकर आज की ये गोष्ठी है और इस गोष्ठी को आहूत करने वाली आयोग, बाल अधिकार संरक्षण आयोग के माध्यम से ये गोष्ठी आज आहूत हुई है और इस गोष्ठी का जो सब्जेक्ट है वो पोक्सो को लेकर है। निश्चित रूप से आयोग के द्वारा ये प्रयास अपने आप में सराहनीय है और निश्चित रूप से आप सब लोग के माध्यम से आज माननीय मुख्यमंत्री जी ने जिनको सम्मानित किया है, जिसे कह सकते हैं पोक्सो वॉरियर के रूप में आज जो सम्मानित हुए हैं, मैं उनको बहुत शुभकामनाएँ देती हूँ कि आपने सम्मान प्राप्त करने के साथ साथ में जीवन में पुण्य कमाने का काम भी आज सुनिश्चित किया है। और ये बेहद खुशी की बात है कि आयोग ने इस प्रकार के लोगों को रिकॉग्नाइज किया है। इससे पूर्व में मैं नहीं समझती हूँ कि कभी पोक्सो वॉरियर्स जो अच्छा काम करते हैं उनको कभी रिकॉग्नाइज किया हो। इसके लिए मैं गीता खन्ना जी को बहुत बधाई देती हूँ कि आपने ऐसे लोगों को चिन्हित करके, उनको प्रोत्साहित करके आगे और बेहतर काम करने की उनको प्रेरणा आज माननीय मुख्यमंत्री जी के मार्गदर्शन में उनको मिल रही है।
बाल अधिकार संरक्षण आयोग निश्चित रूप से इस आयोग के माध्यम से हमारे बच्चों का किस प्रकार से संरक्षण हो सकता है, चाहे उनके जो भी अधिकार है, चाहे अच्छे वस्त्र पहनने का अधिकार हो, अच्छा पोषण लेने का अधिकार हो, अच्छी शिक्षा प्राप्त करने का अधिकार हो, ये सारे अधिकारों की जानकारी हमारे बच्चों तक होना और उसको सुनिश्चित करना यह हमारे आयोग का कर्तव्य भी है और जिम्मेदारी भी है। और मैं चाहती हूं कि आयोग जिस प्रकार से अपनी भूमिका अदा कर रहा है, मैं चाहूंगी कि हर ब्लॉक स्तर पर या न्याय पंचायत स्तर पर हम सब लोग वहां पर अपनी कार्यशालाओं को आहूत करें, ताकि हमारे बच्चों को पोक्सो से संदर्भित हो अथवा अपने अधिकारों के संदर्भित हो, सभी चीजों की जानकारी उनको ठीक प्रकार से प्राप्त हो सके और उन्हें मालूम हो सके कि आखिरकार उनको सरकार की ओर से क्या-क्या चीजों का संरक्षण है। सरकार उनकी शिक्षा से लेकर, खाने पीने से लेकर, वस्त्र से लेकर, उनका यौन रक्षा करने से लेकर हर प्रकार से सरकार उनके साथ में खड़ी है। यह मैसेज यदि जाएगा तो आयोग के माध्यम से जाएगा। हम तो अपनी ओर से जब जब अवसर मिलता है लगातार हम प्रयास करते हैं। सरकार हमेशा बच्चों के साथ खड़े होने का काम करती है। उसके कई सारे उदाहरण तो उत्तराखंड अपने आप में है। यदि कोरोना जैसा कालखंड हम लोगों ने देखा तो उस भयंकर कालखंड में और उस जिसमें कि हमारे बच्चे अनाथ हुए और अनाथ होने के साथ साथ में यदि किसी एक दोनों माता पिता में से यदि एक भी नहीं रहा तब भी उस बच्चे को उस क्राइटेरिया में लिया गया। यदि उसका कोई परिजन नहीं रहा तब भी उस क्राइटेरिया में लिया गया। और मुख्यमंत्री जी की संवेदनशीलता यहाँ तक थी कि यदि वो कोरोना से भी डेथ नहीं हुआ और यदि उस कालखंड में यदि उसकी डेथ हुई है किसी बीमारी से भी, उसको भी उस योजना से जोड़ने का काम करा। और उस योजना जिसका नाम जितना कोरोना का नाम भयंकर था उतना ही संवेदनशीलता और पूरी आत्मीयता के साथ में योजना वात्सल्य बनी थी, जिसमें वाकई मुख्यमंत्री जी ने मामा के रूप में और मैं रेखा आर्या मंत्री रहते हुए बुआ के रूप में अपने बच्चों का हमने संरक्षण देने का काम किया। आज मैं गर्व के साथ कह सकती हूँ कि हमारे बच्चे जो जीरो से लेकर 21 वर्ष तक के हैं, यदि इस घटना से दुर्भाग्यवश उनके जीवन में ये घटित हुआ होगा तो निश्चित रूप से वात्सल्य योजना का लाभ प्राप्त करते हुए अपने हर प्रकार के अधिकारों को वो सुनिश्चित कर रहे हैं। उनको अच्छा खाना, उनको अच्छा पहनने को मिले, उनको अच्छा पढ़ने को मिले, उनको किसी प्रकार से कोई दिक्कत ना होने पाए, वह व्यवस्था देने वाली उत्तराखंड सरकार है और पुष्कर सिंह धामी जी हैं जिन्होंने यह व्यवस्था दी है। और यह योजना मैं समझती हूं कि पूरे भारतवर्ष में सबसे लोकप्रिय योजना, और सबने इस योजना को इस बात का भी असेसमेंट किया कि आखिरकार इस जियो को आपने किस प्रकार से संभव कर दिखाया। और मैंने कहा यह योजना यदि कहीं मूर्त रूप ले भी सकती है तो ली भी है तो वो केवल देवभूमि और देवी की भूमि उत्तराखंड में ही ले सकती है, और वो हमने करके दिखाया। आज मैं कह सकती हूं कि हमारे बच्चे लगभग चार हजार सत्तावन बच्चे जो है इस वात्सल्य योजना का लाभ ले रहे हैं।
और उनको तीन हजार रुपए प्रति माह हमारा ही विभाग उसको देने का काम कर रहा है। माननीय मुख्यमंत्री जी के मार्गदर्शन में उन्होंने भी कई बार डीबीटी के माध्यम से उनके खातों में पैसे डाले। आज एक भी बच्चा ये नहीं कह सकता जो यदि वात्सल्य से जुड़ा है कि वो किसी प्रकार से किसी भी चीज से वंचित है। तो इस प्रकार का संरक्षण हमारी सरकार जो है हमारे बच्चों को देने का काम कर रही है। मुझे इस बात का भी गर्व है कि अपने इसी कार्यकाल में माननीय मुख्यमंत्री जी के मार्गदर्शन में, जिसके लिए बहुत जरूरी है पोक्सो एक्ट में ये सारी व्यवस्थाएं देना, कि हम अब तक में सीडब्ल्यूसी हो, जेजे बोर्ड हो, पूरे प्रदेश में हम उसका गठन कर चुके हैं। जनपदवार सीडब्ल्यूसी के मेंबर बने हैं, जनपदवार जेजे बोर्ड के मेंबर बने हुए हैं, ताकि हमारे बच्चों को कहीं पे भी किसी भी प्रकार से यदि हमारे कोई अभिभावक हैं या कोई शिकायत करता है तो उनको सही जगह सही प्लेटफॉर्म मिल सके, ताकि वो अपनी शिकायत दर्ज करने के साथ साथ उसका समाधान प्राप्त कर सके। इसके अतिरिक्त पॉक्सो के तहत हमारे को अपने बच्चों को ये सिखाने की आवश्यकता है। संक्षिप्त बोलूंगी कि मुख्यमंत्री जी का प्रधानमंत्री जी के साथ में कार्यक्रम भी है, तो मैंने ये कहना है कि पोक्सो एक्ट के तहत में हमारे बच्चों को गुड टच और बैड टच, अच्छा टच क्या होता है और बुरा टच क्या होता है, इसकी हमें शिक्षा दीक्षा देने की आवश्यकता है, क्योंकि बच्चे जानते ही नहीं है। क्योंकि अब अब शोषण की परिभाषा केवल लड़कियां नहीं रह गई है, शोषण की परिभाषा लड़के भी हैं। इन दोनों को हम किस प्रकार से ये चीज सिखा सकते हैं उसको भी हमारे को देखना होगा, ताकि हमारे चाहे वो आंगनबाड़ी केंद्रों में उसकी शिक्षा हम लोग देते हो अथवा हम स्कूल के माध्यम से अपने बच्चों को देना सुनिश्चित करें, ताकि उनको महसूस हो सके कि जो टच हमको किया जा रहा है वो टच अच्छा है, बुरा है, या मेरे साथ में किसी प्रकार का यौन शोषण हो रहा है, उसको वो महसूस कर सके, पहचान सके। कई बार तो पहचानते नहीं है और दूसरे सामने वाले व्यक्ति का दुस्साहस जो है बढ़ता चला जाता है और फिर एक बार ऐसा घटनाक्रम आ जाता है कि जो है घटनाएं अंजाम आ, करके आदमी फरार हो जाता है। तो मेरा ये कहना है कि हम शुरू से ही अपने बच्चों को ये देना या समझाना शुरू करेंगे तो निश्चित रूप से इस प्रकार की घटनाओं को हम लोग नियंत्रित कर पाएंगे। इसके अतिरिक्त मैं एक बात और कहूंगी, ये मेरी व्यक्तिगत सोच है कि यदि समाज में हमें अच्छे इंसान चाहिए, हमें समाज को सुंदर बनाना है, यदि समाज को हमें सही दिशा में ले जाना है, तो हमें यदि जड़ से किसी समस्या का समाधान करना है तो वह समाधान होगा संस्कारों से। यदि हम अपने बच्चों में बचपन से ही संस्कार पैदा करेंगे, यदि हम उन्हें बताएंगे कि बहन के साथ में किस तरीके का व्यवहार होना चाहिए, माँ के साथ किस प्रकार का व्यवहार होना चाहिए, या अपनी कजिन के साथ में किस प्रकार का व्यवहार होना चाहिए, ये संस्कार जैसे ही रोपित करें ना, तो यकीन मान लीजिए हमारे पास में हमारा प्रदेश देवी की भूमि है, देवभूमि जो हम कहते हैं वह चरितार्थ होगा।
मैं समझती हूँ कि आज की हमारे समाज की एक परिपाटी हो गई है कि हम लोग जो है एक ही बच्चा करते हैं और एक बच्चे के बाद में जो है हम सोचते हैं कि हमारी आर्थिक स्थिति ऐसी नहीं है कि हम जो है आगे दूसरा बच्चा करें या तीसरा बच्चा करें। मैं तो इस एकल व्यवस्था के बहुत खिलाफ हूँ कि एक बच्चे से आप समाज को अच्छा नहीं बना सकते। एक बच्चा आपके परिवार में रहते हुए, एकल परिवार में रहते हुए क्या सीखेगा, क्या समाज के रिश्तों के ताने बाने को सीखेगा? जब तक उसे उसके भाई या बहन उसे मिलेंगे नहीं, वो कैसे समझेगा कि एक लड़की का कैसे सम्मान करना चाहिए? वो कैसे समझेगा कि एक लड़की को या एक लड़के को किस प्रकार से जो है हम अपने समाज में जो है अच्छे संबंध बनाते हुए जो है हम समाज को ठीक कर सकते हैं, जब अपने ही घर में जो है उसके साथ में उसका भाई या बहन नहीं। मैं समझती हूँ कि इस तरीके का कि एक ही बच्चा करना, मैं समझती हूँ कहीं ना कहीं संस्कारों में कुठाराघात होगा, वो बच्चा समाज के ताने बाने को नहीं समझ पाएगा। मैं तो चाहूंगी कि हमारा जो ये परिवार कम से कम दो लोगों का तो जरूर होना चाहिए, ताकि जो है हमारे बच्चे बचपन से ही इन रिश्तों की अहमियत जो आगे चल के समाज को सुंदर और सही दिशा देती है उसको समझने का प्रयास करें। तो मेरा आग्रह रहेगा कि इस दिशा में जरूर, और सबसे पहला काम तो पढ़े लिखे लोग ही कर रहे हैं कि जो एक बच्चे तक सीमित।